question नमबर पहला है इसको इसको लिखेंगे दो बटा इसको पहले चोटा कोश्टक में तो देखें पहले चोटा कोश्टक हल करेंगे ठीक है तो यहाँ पहों हम छोटा कॉश्टक लगाएंगे आठ और दो का लगुत्म कितना होगा आठ होगा देखें दो चौक आठ होता है तो आठ और दो का लगुत्म आठ होगा तो आठ से एक बार में तो एक गुने पांच यहाँ पे पांच लिखेंगे जोड देखें दो से आठ कितना बार में लगता है चार बार में दो चौक तो 4-1, 4 हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है, 2-4-8, 4-1, 4, अब देखिए इसको हम लिखेंगे, 2-3-5-4, अब इसको जोड़ लेंगे, तो 5-4-9 हो जाएगा, बटा 8, अब छोटा कोश्टक को हटा देंगे, ठीक है, छोटा कोश्टक को हटा देंगे अब, तो जब भी कोश्टक में रहे, तो पहले कोश्टक को हल करेंगे, देखिए इस तरह में, पहले छोटा कोश्टक को हल कर लेंगे, उसके बाद हम 2 वटा 3 से हम इसको जोड़ेंगे, तो 2 वटा 3, जोड, 9 वटा 8, तो 8 और 3 का लगुत्तम कितना हो जाएगा, 8 तिया, 24, देखिए, 3 और 8 का लगुत्तम, 24, तो 83, 24, तो 8 दुनी, 16, जोड, 8 तिया, 24, तो 9 तिया, 27, देखिए, 8 तिया, 3 बार में 24, 8 से 24 को 3 बार में भाग देंगे, 3 बार में आता है, 8 से, तो 3 से 9 को गुना करेंगे, तो 9 तिया, 27, 23, 84, तो 8 दुनी, 16, अब देखिए, इसको हम जोड़ देंगे, तो कितना आ जाएगा, 7, 6, 13, हाथ में रहा 1, 43 बटा 24, देखिए, 7, 6, 13, हाथ में रहा 1, 2, 1, 3, 1, 4, 43 बटा 24, अब इसको हम, पुर्णांक में बदलेंगे, तो कितना आएगा, देखिए, 24, दुनी, 48 होता है, तो हम एक ही बार में लगाएँगे, एक आएगा भागफल, अब 43 में से 24 गटाएँगे, तो 13 में से 4 गया, 9, तीन में से 2 गया, एक, यानि एक पुर्णांक, 19 बटा 24, एक पुर्णांक, 19 बटा 24 हो जाएगा, इसका अंसर, तो इस तरह से देखिए, कोश्चन नमबर एक, हल कर लेंगे, कोश्चन नमबर दूसरा में है, 8 पुर्णांक, 1 बटा 2, जोड, 3 पुर्णांक, 3 बटा 4, गुना, 7 पुर्णांक, 1 बटा 2, तो इसको हम पहले देखिए, पुर्णांक तोड़ लेते हैं, तो 8 दूनी 16, 1, 17 बटा 2, जोड, 4 तिया 12, 3, 15 बटा 4, देखिए, इसको हम कोश् देखिए, 7 दूनी 14, 1, 15 बटा 2, तो पहले हम पुर्णांक में तोड़ लेंगे इसको, 8 दूनी 16, 1, 17 बटा 2, 14, 12, और 3, देखिए, 14, 12, 3, 15 बटा 4, तो पहले छोटा कोश्टक हल करेंगे, देखिए, ये दोनों छोटा कोश्टक में है, तो इसको पहले हल करेंगे, उसके कितना होगा, 4, तो 2 दूनी 4, तो 17 दूना, 34, जोड, 4 से देखिए, एक बार में 4 आता है, तो 15 गुने 1, 15, अब इसमें छोटा कोश्टक हम लगा लेंगे, गुना, 15 बटा, 15 बटा 2, ठीक है, अब देखिए, 34 और 15, कितना हो जाएगा, तो 5, 4, 9, 3, 1, 4, यानि 34, 15 हो जाएगा, 49, तो 49 बटा 4 लिखेंगे हम, गुना, 15 बटा 2, अब देखिए, यहाँ पर कोई कट नहीं रहा है, ठीक है, तो बस गुना कर देंगे, तो कितना आ जाएगा, तो गुना करेंगे, तो आ जाएगा, देखिए, 49 को 15 से गुना करेंगे, 15 नम्ह होता है, 135, ठीक है, 15 को 9 से पहले करते हैं, तो 15 नम्ह 135, हाथ मे रहा, 13, 15, चौक 60, 60, और 13 कितना हो जाएगा, 73, तो आज आएगा, 735 बटा 4 दूनी 8, अब देखिए, इसको हम भाग देंगे, तो कितना आएगा, 8 से देखिए, 8 नम्ह 72 होता है, 73 है, तो 8 नम्ह 72 तो देखिए, 15 होगा, तो 8 दूनी 16, तो एक ही बार में लगीगा, 8 से, तो 15 में से 8 यह साथ, यानि 7 हो जाएगा, सेसपल, और यहाँ पर 8, यहाँ पर 9, पुर्णांग, 7 बटा 8 इसका अंसर होगा, तो इस तरह से हम कोश्चन नम्ह दूसरा को हल कर लेंगे, कोश्चन नम्ह 3, 5 पुर्णांग, 1 बटा 3, गुना, 2 पुर्णांग, 2 बटा 7, जोड, 3 पुर्णांग, 2 बटा 7, तो इसको हम पहले पुर्णांग तोड़ लेते हैं, तो 5 यह 15, 16 बटा 3, गुना, सादूनी 14, और 2 कितना होगा, 16, तो 16 बटा 7, जोड, साथ यह 20 और 2 कितन हो गया, 23, तो 23 बटा 7, तो यह दोनों को हम छोटा कोश्चक में कर देंगे, क्योंकि कोश्चक लगा हुआ है, अब देखिए, पहले छोटा कोश्चक खल होगा, उसके बाद जो आएगा, उसके साथ इसको गुना करेंगे, तो इसको बस लिख देते हैं, 16 बटा 3, गुना, साथ साथ का लगुत्तम कितना हो जाएगा, साथ साथ का लगुत्तम हो जाएगा, साथ, यहां पर लिखेंगे 16 जोड 23, अब यहां पर हम लिखेंगे 16 बटा 3, गुना, 6, 3, 9, 2, 1, 3, 49 बटा 7, देखिए, 6, 3, 9, 2, 1, 3, तो 49 बटा 7 हो गया, अब 3 से 49 काट देंगे, 13-49 होता है तो 3-49 को काट देंगे हम 13 बार में ठीक है अब देखे 16 उन्हें 13 कितना हो जाएगा तो 16 तिया 48 हाथ में रहा 4 तो 16 उन्हें 1 16 और 4 20 तो 208 बटा 7 देखे कितना आ गया 208 बटा 7 आ गया तो इसको हम पुर्णां के बदल देंगे तो 7 दूनी 14 देखें 7 दूनी 14 छे बचेगा तो 6 इदर गया 68 हो गया ठीक है तो 7 नमबर 63 9 बार में लगाएंगे तो 5 बचेगा 68 में से 63 गया तो 5 तो 5 हो जाएगा 6 पल और यहाँ पर लिखेंगे 7 तो 29 पुर्णांक 5 बटा 7 इसका अंसर होगा कोश्चन नमबर 3 का कोश्चन नमबर 4 तो कोश्चन नमबर 4 है 25 पुर्णांक 1 वटा 2 घटाओ 2 पुर्णांक 1 वटा 3 गुना 8 पुर्णांक 3 वटा 4 जोड 1 पुर्णांक 3 वटा 4 तो देखें पहले पुर्णांक तोड लेते हैं तो पचीस दूनी पचास एक, एक आमन बटा दो, घटाव, तीन दूनी छे एक, साथ बटा तीन, गुना, देखें, आठ चोग बत्तीस, बत्तीस तीन, पैंतीस बटा चार, जोड, चार गुने एक चार, चार तीन, साथ बटा चार, तो देखिए, जो कोश्टक में, उसको कोश्टक में ही कर लेंगे, ठीक है, ये कोश्टक में देखिए, छोटा कोश्टक लगा हुआ है, तो पहले कोश्टक हल होगा, छोटा कोश्टक, उसके बाद, गुना भागा जो भी है, उसके बाद होगा, तो पहले देखिए, छोटा क बटा तीन गुना अब चार और साथ का चार और चार काले घुत्यम कितना हो जाएगा चार तो 35 जोड़ हो जाएगा साथ ठीग है कोईश्टक लगा देंगे तो यहाँ पर हम लिखेंगे एक कामन बटा दो घटाओ साथ बटा तीन गुना 35 साथ कितना हो जागा देखें साथ पंच बारा यानि 42 बटा चार ठीक है अब देखें यहाँ पर गुना है अब तो छोटा कोश्टक खटा देंगे क्योंकि हल हो चुका है छोटा कोश्टक को हम हल कर चुके हैं तो गुना है और घटाओ है तो पहले क्या होगा गुना हल होगा उसके बाद ही घटाओ हल होता है तो देखें पहले गुना की किदिया होता है उसके बाद घटाओ की अंत में अगर जोड रहता तब गुना के बाद जोड करते उसके बाद घटाओ लेकिन सिर्फ गुना और घटाओ है तो पहले गुना करेंगे उसके बाद हम घटाओंगे तो देखिए तीन से ब्यालिस कितना बार में कटेगा चौधा तीयर ब्यालिस होता है तो काट देंगे अब तीन से ब्यालिस चौधा बार में अब इसको हम लिखेंगे एक कामन बटा दो घटाओंगे चौदा सते तो देखे सच्चोक 8, 7, 9, इनी अन्ठान में बटा, 4 है याँ पर, हर में 4 है, अंस में 14 सते अन्ठान में, अब 2 और 4 का लगुत्तम कितना होगा देखे, 4, 2 और 4 का लगुत्तम 4, 2 दूनी 4, तो एक आमन दूनी, देखे, 102, एक आमन दूनी 102, घटाओ, यहाँ प अब 102 से 98 में घटाएंगे तो कितना आएगा देखें 102 से 98 में घटाएंगे तो आजाएगा 12 में से आड़ीया 4 यह होगा 9 सुन यानि 4 आएगा 102 में से 99 में घटाने पर तो 4 बटा 4 4 बटा 4 काट देंगे क्या आएगा बराबर 1 4 से 4 देखें एक बार में कड़ जाएगा उन्हें एक 4 होता है तो एक आजाएगा इसका अंसर तो इस से रहा हम कोश्चन नमबर 4 हल कर लेंगे